अभी हम लोग आए हैं जील के किनारे यहाँ पर दूर में चल रही है बोट लोगाई कैसे हैं आप से और आज है मकट संध्रांती का दिन तो मैं आई हूं एक पार्क में अज बहुत अच्छा दिन है तो मैंने सोचा कि मा एक अच्छी जगा सुब जाया जाए सुबसे प्लैनिंग बन रही थी तो मैं अभी आ गई हूं तो चलिए मेरे साथ मेरे वीडियो में सामिल हो जाईए और जदी जदी सब्स्क्राइब करना सुरू करती है तो चलिए फ्रेंड शुरू करती हूं मैं आज की व्लोग में तो पार्क के अंदर हम लोग सब एंटर कर चुके हैं और यहां टिकेट काउंटर में ले रहे हैं ठिकेट और उसके बा हम लोग जाएंगे अंदर चलिए जल्दी जल्दी तो यह है चिर्ण जोन जो की रुपिज 50 में आपको यहां पे जो भी अंदर अवेलेवल है राइड सब कुछ बच्चों को यूज करने को यहां पे मिल जाता है बच्चे यहां पे खूब इंजॉइ कर रहे हैं और पीछे चल रही है बहुत अच्छा मीजिक और पार्क का चारो तरफ का नजारा देखिए बहुत ही फूसुरत है पीछे जो है इसना पे यह पार्क पाकुरा वेस्ट तंगॉल में है और यहां है बहुत ज्यादा मच्छ जो की बिल्किल सर पर फूम रहा है और यह है जरी के लिए बच्चों के लिए राइट है यह देखेगा जघए कीजए ठीट और यह है यह वाटर यहाँ पे है इसमें छोटे-छोटे बोट्स है छोटे-छोटे बच्चे चड़ते है इसमें और यह देखिए ट्रॉइ ट्रेन आप चाहे तो यहाँ पे ट्रॉइ ट्रेन का सफर भी कर सकते हो अबना हुआ है यह बड़ा सा हाटी देखने पर तो मुझे पहले लगा कि ओरिजिनल है बिल्कुल ओरिजिनल लग रहे ना ओरिजिनल जैसा ही है अब मैं देखने जा रही हूँ जो कि मोस्ट अमेजिंग प्रेचर्स है अभी नहीं है पर कभी था और यह है मेरे ख्याल से सबसे जाइन स्टाच्चू अब दिस पार्क इसे मैं हंड्रेड में नाइन्टी देना चाहूं इस वेरी जाइंट बेरी बीग मतलब इतना बड़ा कि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था लेकिन यह बहुत बड़ा है देखिए काफी बड़ा है और बहुत ही खुबसूती से इसे बिल्ड किया गया है काफी बड़ा है यह डाइनसार और यह भी एक इलेक्ट्रिक राइट है बच्चों का और उधर भी बहुत सारा राइट से बच्चों के लिए चलिए जाते-जाते एक सूट कर लेती हूँ पूरे पार्क का अब भी फ्रेंज लग रही है बहुत ज्यादा ठंड मैंने आप इस काफ को अरेड़ी बांध लिया है और अब मैं इस एक्जिट करूंगी इस पार्क से सो फ्रेंज मेरी आज की ब्लॉग आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट में जरूर बताना यह पार्क कैसा लगा क में जरूर बताना तो मैं रखती हूँ गुड़ नाइट चाचा बाई